हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल अब्दुलेड्यूकेर तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम स्टैंडर्ड 6 इंग्लिश का चैप्टर नंबर 1.6 दपीकॉक एंडी क्रें के कोशन आंसर मैं आज आपको देने वाला हूं तो फ्रेंड्स अभी तक आपने मेरे इस चैलेंज उधर हम आपके लिए चैलेंजिंग वीडियोस लाते रहते हैं तो फ्रेंड्स प्लीज उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब करना उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो यह है फ्रेंड्स मीनिंग्स तो पहले आप मीनिंग्स पढ़ लीजिए जो कि बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है वीडियो को पॉस्ट करकर तो फ्रेंड्स यह देख सकते हो आप कोशन्स और आंसर तो दोस्तों कोशन नमबर वन है हमारा आंसर दी फॉलोविंग कोशन्स तो फॉस्ट कोशन है वाइड इड़ पीकॉक्स कॉफ एड इसका आशर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है आप लिख लीजिए कर मार वाट रिप्लाइब दब्लाइब लिख लीजिए और पिटेंट वीघ्टेंट सकते हैं तो फ्रेंड्स कोशन नमबर टू है हमारा फाइंड पाइड वीडियो को अध्यक्रिव्स अट एंड फॉल ए और दोस्तों आपको five adjectives find out करने है जो एंड होते है फुल से और फाई लेस से देन राइट एंटोनोमस एच तो हर एक का आपको एंटोनोमस याने कि अपोजिट शब्ड अपोजिट वर्ड लिखना है तो यह बहुत देख सकतो यही आंसर है फ्रेंड्स आपका adjectives ending with full तो यह है beautiful, careless, colorful, harmful और tadful तो इनके अंटोनोमस है adjectives ending in less तो यह है less से और इनके अंटोनमस है तो यह वाला क्या बोलते है टेबल टेबल बहुत ज़्यादा important है यही आपका आंसर है तो friends question number 3 हमारा read the following sentences carefully and choose the correct meanings तो आपको यह sentence carefully read करना और उनका correct meaning बताना है तो इसका आपको असली मतलब बताना है तो इसका आपको असली मतलब बताना है तो इदर तीन option दिये है answer हमारा right option है second वाला the peacock's tail was more beautiful than other birds than any other birds okay friends तो friends भी है हमारा fine feathers don't make fine birds तो इसके तीन option दिये right answer है third option वाला some time some things that looks beautiful may not really be useful ओके यह है इसका correct answer अभी friends आप देख सकते हो इदर तो question number 4 हमारा list five adjectives and five nouns from this story तो पांच आपको adjectives बताने है स्टोरी में से और पांच nouns तो answer है हमारा adjectives कौन से कौन से कौन सी कौन सी टीड़ कौन सी टेड़ कौन सी टेड़ गॉर्जियस कलरलेस डल कलरफुल नाउन है peacock crane tail bird feather ओके तो यह answer आप लिख लीजिए और चैनल को सब्स्राइब करना तो friends यह हमारा open ended questions तो open ended questions भी आपके exam में आते हैं friends तो question 1 हमारा imagine you are the crane what action and words of the peacock would you not like write about it in short तो इसका answer आपको screen पर दिख रहा है यह लिख लिजी आप और question number 2 हमारा find one more example which shows that a beautiful appearance is not enough तो आपको ऐसे बताना है इसका answer आपको इधर से इधर तक स्क्रीन पर दिख रहा है वो भी आप लिख लिजिए तो friends यह वाला जो हमारा chapter है यानि की poem the peacock and the crane 1.6 तो इस चैप्टर के सारे question answers में आपको इस वीडियो में दिये हैं अगर आपको यह वाला वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें थांक्स पर वचिंग इस वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब तो माई चैनल अब्दुलेडियू कैर